हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गांधी विचार संस्कार परीक्षा, जो जिला स्तर पर 19 दिसंबर 2019 को होने वाली है। वो जो परीक्षा है महात्मा गांधी की आत्मकथा satay ke saath mere prayog पर आधारित होने वाली है। ये जो एग्ज़ाम है ऑब्जेक्टिव होने वाली है। तो दोस्तों, आज हम शुरू करने वाले हैं महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है satay ke saath mere prayog, उसी से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी जो कि कंप्लीट ऑब्जेक्टिव होगी, और उसी की सहायता से हम महात्मा गांधी के बारे में, उनके जीवन के बारे में पढ़ने वाले हैं, और उसी से संबंधित जो क्वेश्चन होंगे वो हमें पेपर में मिलने वाले हैं दोस्तों। तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले महात्मा गांधी के जो बेसिक जो चीज़ें हैं, जो सत्य के साथ मेरे प्रयोग हैं, जो बुक है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, पहला क्वेश्चन अगर हम लेते हैं तो पहला बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ये जो एग्जाम है नाइन्थ क्लास के और इलेवेंथ क्लास के बच्चे देने वाले हैं दोस्तों। तो महात्मा गांधी के बारे में इनको जानने का शायद पहला मौका है ये, तो उसी लिए हमने बिल्कुल सिंपल से इसको स्टार्ट किया है, बिल्कुल सरल से हमने स्टार्ट किया है और धीरे धीरे हम इसको कठिन की ओर बढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है हमारा है, महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है मोहन गांधी, ऑप्शन बी है करमचंद मोहन दास, ऑप्शन सी है मोहन महात्मा मोहनदास, और ऑप्शन द है मोहनदास करमचंद गांधी। तो दोस्तों महात्मा जो gandhi ji हैं, हमारे जो राष्ट्रपिता हैं, उनका जो पूरा नाम है मोहनदास करमचंद गांधी है। दूसरा क्वेश्चन, सत्य के प्रयोग किसके द्वारा रचित कृति है? दोस्तों सत्य के प्रयोग जो पूरी जो एग्जाम है, ये महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है सत्य के प्रयोग, उसी पर आधारित है, और ये आत्मकथा है तो ये किसके द्वारा रचित है, कृति है, ये जो रचना है किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका ऑफिशियली आंसर है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी द्वारा उनकी आत्मकथा लिखी गई है और उसका नाम है सत्य के मेरे प्रयोग, सत्य के प्रयोग या satay ke saath mere prayog. अगला प्रश्न है दोस्तों तीसरा कि सत्य के प्रयोग हैं, तो ये जो सत्य के जो प्रयोग हैं ये क्या है? एक आत्मकथा है, एक रेखाचित्र है, कहानी है या कोई निबंध है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, आत्मकथा है। ये महात्मा गांधी जी की आत्मकथा है, उनके द्वारा रचित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सत्य के प्रयोग जो आत्मकथा है किस भाषा में लिखी गई है? तो दोस्तों यह जो बुक है ये गुजराती में लिखी गई है। किस में लिखी गई है? गुजराती में लिखी गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सत्य के प्रयोग में gandhi ji का कौन सा भाव दिखाई देता है? दोस्तों जब पूरी जब किताब आप पढ़ोगे तो इस किताब में आपको gandhi ji के जीवन के दर्शन होंगे। gandhi ji का पूरी जो जीवन है उनके बारे में इसमें लिखा गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो जीवन दर्शन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2019 को gandhi ji की कौन सी जयंती मनाई जा रही है? तो इस वर्ष जो हम महात्मा जो gandhi ji है उनकी डेढ़ सौवीं, एक सौ पचासवीं जयंती मना रहा है पूरा देश, एक सौ पचासवीं देश जयंती मना रहा है, पूरा देश ही नहीं विश्व में भी ये जयंती मनाई जा रही है। अगला प्रश्न है, सत्य के प्रयोग सर्वप्रथम किस सन में प्रकाशित हुई? दोस्तों ये जो पुस्तक है उसका जो प्रकाशन है प्रथम बार कब हुआ? तो इसके लिए ऑप्शन आपको दिए हुए हैं 1927 में, 1925 में, 1922 में, 1923 में। तो इसका सही आंसर है 1927 में। पहली बार जो जो पब्लिश हुई थी ये 1927 में पब्लिश हुई थी। अगला प्रश्न है, सत्य के प्रयोग किस समाचार पत्र में प्रथम धारावाहिक प्रकाशित हुई? पहली बार ये जो किस न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुई? तो इसका सही आंसर है नवजीवन। नवजीवन में ये पहली बार समाचार जो पत्र है उस टाइम का, उसमें ये पहली बार प्रकाशित हुई। अगला प्रश्न है, सत्य के प्रयोग पुस्तक कितनी भाषाओं में लिखी गई है? ये जो आत्मकथा है gandhi ji की दोस्तों, अब तक ये कितनी भाषाओं में ये पुस्तक लिखी गई है? तो इसका पहला आंसर है पाँच, पंद्रह, पचास या बत्तीस। तो इसका सही आंसर है पचास। पचास भाषाओं में इस पुस्तक को लिखा गया है। दोस्तों अगला प्रश्न है, सत्य के प्रयोग में gandhi ji के जीवन के कितने वर्षों की कहानी बताई गई है? जो पूरी बुक है इसमें gandhi ji के कितने वर्षों की कहानी बताई गई है? तो इसका ऑप्शन आपके सामने है बासठ वर्षों की, बावन वर्षों की, बाईस वर्षों की और बयालीस वर्षों की। तो दोस्तों आपका सही आंसर है बावन वर्षों की। उनके जो बावन वर्ष हैं उनकी लाइफ के, उसके बारे में इस पुस्तक में बताया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, सत्य के प्रयोग को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों ये जो gandhi ji की आत्मकथा है, सत्य के जो प्रयोग है जिसका नाम है, तो इस पूरी जो पुस्तक है उसको लगभग पांच भागों में बांटा गया है और प्रत्येक भाग में महात्मा गांधी जी के जीवन से संबंधित जो घटनाएं हैं उनका जिक्र किया गया है। दोस्तों आप इसको ध्यान रख सकते हैं कि जो पहला जो भाग है उसमें बचपन की घटनाओं का वर्णन किया गया है। उनके बचपन में उन्होंने किस तरह से पढ़ाई की, कहाँ पर पढ़ाई की, कहाँ वो रहे, उनसे संबंधित जो बचपन की जितनी भी जो घटनाएं हैं उसका उसमें वर्णन आपको देखने को मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा। जो सेकंड भाग था इसमें, इसमें उनके प्रथम मुकदमे का जिक्र किया गया है। दोस्तों जब बैरिस्टर की पढ़ाई करके इंडिया लौटे थे तो जो पहला जो मुकदमा था वो दक्षिणी अफ्रीका में उन्होंने जाकर के लड़ा था। तो उसी से संबंधित जो जितनी भी जो उनकी घटनाएं थी वो उनका जिक्र इसमें किया गया है। तृतीय भाग है सेवावृत्ति का भाव। दोस्तों महात्मा गांधी जी का जो जीवन था वो दीन दुखियों और जो असहाय लोगों के लिए दुखता था। तो जब उन्होंने इन चीज़ों को देखा तो उन्होंने इनकी सेवा करने का निर्णय लिया। तो इन्होंने उनकी दीन दुखी जो असहाय लोग हैं उनकी सेवा करने के लिए कुछ समय के लिए एक हॉस्पिटल ज्वाइन किया था और वहाँ जा कर के उनकी सेवा करते थे। तो उससे संबंधित कुछ जो जानकारियाँ हैं वो इसमें वर्णन किया गया है। चतुर्थ भाग है उसमें त्याग वृत्ति का वर्णन किया गया है और जो लास्ट का जो भाग है पांचवा भाग उसमें खादी का जन्म, खादी किस तरह से इन्होंने खादी को अपनाया है देश ने और किस तरह से शुरुआत में इन्होंने खादी के लिए प्रयत्न किए, उसी से संबंधित जो चीज़ें हैं वो इसमें वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब आता है हमारा महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ? तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ इसको हम याद रख सकते हैं, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं हम दोस्तों। अगले प्रश्न की जब अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न हमारा आता है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के रचनाकार कौन है? दोस्तों इसका अगर हिंदी मीनिंग हम देखें, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, मेरे प्रयोग, विथ ट्रूथ satay ke saath mere prayog, तो ये जो सत्य के जो प्रयोग हैं उसका इंग्लिश में नाम है, तो इसके रचनाकार आप बता सकते हैं आराम से, महात्मा गांधी। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी का आत्म जो कथा है उसको अंग्रेजी में अनुका अनुवाद किस लेखक ने किया था? तो इसका सही आंसर है महादेव देसाई। महादेव देसाई, महात्मा गांधी से महादेव देसाई आप याद रख सकते हैं, महात्मा गांधी से महादेव देसाई ने अंग्रेजी में इस पुस्तक का अनुवाद किया था। दोस्तों अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के कुटुंब का पुश्तैनी धंधा क्या था? तो महात्मा गांधी जो कुटुंब था उनका पुश्तैनी धंधा क्या था? तो उनका जो पुश्तैनी धंधा था वो पंसारी का धंधा था। लेकिन दोस्तों महात्मा गांधी जी के दादाजी ने और उनके पिताजी ने दीवानी का काम किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, इनके कुटुंब से संबंधित महात्मा गांधी के दादाजी का क्या नाम था? तो इनके दादाजी का नाम था, ऑप्शन ए है मोहन, ऑप्शन ब है करमचंद, स में है उत्तम चंद और द है निहाल चंद। तो इसका सही आंसर है उत्तम चंद। गांधी जी के दादाजी का नाम उत्तम चंद था। अगला प्रश्न है, ओता गांधी, ओता गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके सामने मोहन, करमचंद, उत्तम चंद और निहाल चंद। तो इसका आंसर है उत्तम चंद। दोस्तों ध्यान रखना है, उत्तम चंद महात्मा गांधी जी के दादाजी का नाम है और उनके जो दादाजी थे उत्तम चंद जी, उनको ओता गांधी के नाम से जाना जाता था और जाना जाता है। अगला प्रश्न है, गांधी जी के पिताजी का क्या नाम था? दोस्तों गांधी जी के पिताजी का नाम था करमचंद गांधी। पहला आंसर है इसका करमचंद गांधी।
अगला प्रश्न है दोस्तों उन्नीस नंबर, कबा गांधी, कबा गांधी किसे कहा जाता था? तो इसका आंसर आप देख सकते हैं करमचंद गांधी। दोस्तों करमचंद गांधी मोहन महात्मा गांधी जी के पिताजी का नाम था करमचंद गांधी, और उनको कबा गांधी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, करमचंद गांधी की कितनी शादियां हुई थी? महात्मा गांधी जी के जो पिताजी थे करमचंद गांधी, उनकी कितनी शादियां हुई थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर है चार, उनके पिताजी की चार शादियां हुई थी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी की माता का क्या नाम था? कस्तूरबाई, पुतलीबाई, आनंदीबाई, रंभाबाई। तो पुतलीबाई, पुतलीबाई महात्मा गांधी जी की माता का नाम था। महात्मा गांधी का जन्म किस स्थान पर हुआ? दोस्तों महात्मा गांधी जी का जन्म पोरबंदर में हुआ था, और जो पोरबंदर है उसको सुदामापुरी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों अगला प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं, बचपन में मोहनदास को कौन सा नाटक प्रभावित कर गया था? गांधी जी थे, उनको बचपन में सबसे ज़्यादा प्रभावित जो करने वाला नाटक था वो था हरिश्चंद्र नाटक। दोस्तों हरिश्चंद्र नाटक का नाम आपने सभी ने सुना होगा, तो उसी नाटक ने महात्मा गांधी जी को बचपन में बहुत ज़्यादा प्रभावित किया था और सत्य के कई सारे गुण उन्होंने इसी से प्रभावित होकर अपने जीवन में उतारे थे। तो हरिश्चंद्र नाटक आप याद रख सकते हैं। हरिश्चंद्र हम कहते भी हैं कि ज़्यादा हरिश्चंद्र मत बन, तो वो सत्य से संबंधित था, तो सत्य के जितने भी गुण थे वो हरिश्चंद्र नाटक से महात्मा गांधी को प्राप्त हुए थे। अगला प्रश्न है, गांधी जी की कितनी सगाइयाँ हुई थी? दोस्तों तीन सगाइयाँ गांधी जी की हुई थी, सगाई हुई थी तीन तीन सगाई हुई थी गांधी जी की। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी का विवाह किस उम्र में हुआ था? तो पहला ऑप्शन है आपके सामने तेरह वर्ष, बारह वर्ष, सोलह वर्ष और अट्ठारह वर्ष। तो महात्मा गांधी जी का जो विवाह हुआ था वो तेरह वर्ष की आयु में हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, गांधी जी की जो पत्नी है उसका नाम क्या था? पुतलीबाई, राधाबाई, कस्तूरबाई और रंभाबाई। दोस्तों जो पहला ऑप्शन है पुतलीबाई, वो गांधी जी की माता का नाम था, और ऑप्शन जो सी है वो है गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबाई। इसको बा, इनकी उनको बा के नाम से भी जाना जाता था, और ये एक निरक्षर थी दोस्तों, पढ़ी हुई लिखी हुई नहीं थी महात्मा गांधी जी की पत्नी, और महात्मा गांधी जी इनको एक आदर्श स्त्री बनाना चाहते थे। अगला प्रश्न है, मोहनदास को छठवें दर्जे में कितने रुपए छात्रवृत्ति प्राप्त हुई थी? दोस्तों जो छठी क्लास से समझ सकते हैं आप, तो जब वो छठी क्लास में थे या छठवें दर्जे में थे तो उन्हें उस समय छात्रवृत्ति के रूप में दस रुपये प्राप्त हुए थे। मात्र दस रुपये उनको उस वक्त छात्रवृत्ति के रूप में प्राप्त हुए थे। अगला प्रश्न है, मोहनदास और कस्तूरबाई की कितनी संतानें हुई थी? दोस्तों मोहनदास मतलब गांधी जी के कितनी संतानें थी? तो इसका सही आंसर है चार।
gandhi ji की चार संतानें थी, चार का आप नाम भी याद रख सकते हैं, हरिलाल, मणिलाल, रामदास और देवदास। हरिलाल, मणिलाल, रामदास और देवदास। अगला प्रश्न दोस्तों, हवेली को अर्थ पुस्तक में क्या बताया गया? दोस्तों जो पुस्तक है इसमें कई बार हवेली शब्द का प्रयोग किया गया है, तो उसका क्या मतलब था? तो उसका मतलब था बड़ा मकान, शिव मंदिर, वैष्णव मंदिर, झोपड़ी। तो दोस्तों इसका मतलब था वैष्णव मंदिर से था। जो हवेली जो शब्द है कि पुस्तक में काम में लिया गया है, उसका जो मतलब था, उसका जो अर्थ था वो था वैष्णव मंदिर। अगला प्रश्न दोस्तों, लास्ट प्रश्न है, महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था? दोस्तों महात्मा गांधी को महात्मा की जो उपाधि दी थी वो किसने दी थी? और इसका सही आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी गई थी। दोस्तों ये थे महात्मा गांधी के जीवन से, उनके बचपन से जुड़े हुए कुछ तीस प्रश्न। इसी सीरीज में हम आगे लेके आए, आएंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।